Hello, greetings to all of you. Welcome to Online Benchers, the one-stop solution for all the examinations in India. रात के आठ बज चुके हैं, हम लोग एक बार फिर से लाइव आ चुके हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और धमाकेदार लाइव सेशन के साथ। भाई साहब, जितने लोग नए हैं फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली सभी क्लासेस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इस वीडियो को सब लोग लाइक कर दें और शेयर कर दें ताकि और भी लोग हमारे साथ इस मुहिम में जुड़ सकें। जय हिंद ऑफिसर्स, आ जाइए, सभी का बहुत बहुत स्वागत है भाई आज की हमारी क्लास में, जिसका नाम है Express 365 current affairs. आज बेटा हम 10 और 11 जनवरी 2020 के Current Affairs पढ़ेंगे। कारण यह है कि कल हमारा Current Affairs नहीं हुआ था, तो आज और 10 और 11 दोनों के Current Affairs आज हम पढ़ने वाले हैं। आज थोड़ा सा सेशन हमारा लंबा चलेगा, तो भाई साहब सब लोग पेशेंटली पढ़िएगा, क्योंकि कल का Current Affairs नहीं हुआ और मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि आपकी Current Affairs की क्लास मिस हो। याद रखिएगा, Current Affairs आपके एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और याद रखिएगा Current Affairs के इतने क्वेश्चन आते हैं कि आपका सिलेक्शन करवा सकते हैं या आपका सिलेक्शन रुकवा सकते हैं। अब बेटा वो लोग होते हैं जो डेली सुबह द हिंदू पढ़ते हैं। द हिंदू पढ़ना बुरी चीज नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि बेटा द हिंदू पढ़ने में आपको लगते हैं तीन घंटे, जो कि बहुत ज्यादा हैं, और इसका रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। दूसरे वो लोग हैं जो कभी नहीं पढ़ते, एग्जाम के अंत में लेकर बैठ जाते हैं और आपके ऊपर क्वेश्चनों का बहुत बड़ा बोझ आ जाता है। तो याद रखिएगा, यू एंड विद नथिंग। तो हमने आपकी समस्या को दूर कर दिया है। डेली 40 से 45 मिनट लेते हैं और आपको शानदार Current Affairs कराते हैं। आप CDS का एग्जाम दे रहे हैं, ओटीए का दे रहे हैं, एनडीए का एग्जाम दे रहे हैं, आप CAPF दे रहे हैं, यूपीएससी सीएसई दे रहे हैं, स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन दे रहे हैं। इन सब एग्जामों में ये Current Affairs बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप कोई एग्जाम नहीं भी दे रहे हैं तब भी आपका ये पूरा अधिकार है कि आप देश और दुनिया की खबरों से अवगत रहें। भाई साहब सब लोग आ जाइए, लाइक और शेयर ठोको यार, ताकि हम लोग सेशन को स्टार्ट करें। आज बहुत मजा आने वाला है, याद रखिएगा। ठीक है, अंशुल चित्रा मैं कराऊंगा, टेंशन ना लीजिएगा। ये है बेटा इंडिया की बेस्ट टीम, ये वो टीम है जो पूरी तरह से प्रतिबद्ध है आपको एग्जाम में सफलता दिलाने के लिए। याद रखिएगा, हमारा सपना है भारत में शिक्षा को डेमोक्रेटाइज करना, एजुकेशन फॉर ऑल का सपना सभी के लिए पूरा करना। तो हमारे साथ ज्यादा से ज्यादा मात्रा में आप जुड़ें। online benchers की ऐप अगर अभी तक डाउनलोड नहीं की है, फटाफट इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। मैंडेटरी ऐप है सभी लोगों के लिए जो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। बहुत बढ़िया, शाबाश, फटाफट सब लोग आ जाओ, आज बहुत बड़ी बड़ी खबरें हैं बेटा।
तो काफी बड़ी बड़ी खबरें हैं, चलिए शुरू किया जाए। सब लोग आ चुके हैं, सब लोग आ चुके हैं तो सेशन शुरू करते हैं बिना किसी लेट के, ठीक है भाई। चलो भाई, पूजा कुमारी बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज की पहली खबर आप देख सकते हैं। पहले मैं आपको बता दूं, ये देखेगा बेटा थाउजेंड आइलैंड्स। आपने सुना होगा कि परसों बेटा एक बहुत दुखद घटना हुई इंडोनेशिया में। आप सब जानते हैं एक प्लेन क्रैश हो गया परसों, आपने सुना होगा थाउजेंड आइलैंड्स के बारे में। अब Boeing 737-500 operating Sriwijaya Air Flight 182 went missing after taking off from the Jakarta Soekarno Hatta Airport route to Pontianak Supadio Airport. याद रखिएगा, the aircraft crash near the Thousand Islands. So आपने सुना होगा बेटा, याद रखिएगा ये एक बहुत बड़ी दुखद घटना है जो परसों हुई। याद रखिएगा कि बोइंग 737, बोइंग आपको मालूम होना चाहिए एक एयरलाइन कंपनी है यूएसए की जो दुनिया भर में प्लेन्स देती है। उसका एक प्लेन है operating Sriwijaya Air Flight 182 went after missing taking from Jakarta Soekarno Hatta Airport on route to Pontianak Supadio Airport. So याद रखिएगा ये जकार्ता से जो है पोंटियाक जा रहा था और ये प्लेन क्रैश हो गया, याद रखिएगा नियर द थाउजेंड आइलैंड्स। और माना जा रहा है कि इस प्लेन में जितने भी लोग थे वो सब जो है बेटा उनकी मौत हो गई। सो याद रखिएगा ये जो इंडोनेशिया वाला जो रूट है ना बेटा, दरअसल ये क्या है, इक्वेटर के आसपास वाला एरिया है और यहां पर अक्सर आपने देखा होगा बहुत ज्यादा एयर क्रैशेस यहां पर हुए हैं, याद रखिएगा। सो ये बहुत ही खतरनाक जगह मानी जाती है। दरअसल क्या होता है कि इक्वेटोरियल जोन और जो ट्रॉपिकल जोन है वो इस एरिया में आकर कहीं ना कहीं मिलता है, जिसके वजह से ये प्लेन क्रैश हुआ, याद रखिएगा थाउजेंड आइलैंड्स के पास। The Thousand Island officially known as the Kepulauan Seribu are chain of islands to the north of the Jakarta coast. तो ये north of the Jakarta coast पड़े जाते हैं Thousand Island. It forms the only regency of Jakarta, the capital of Indonesia. <clears throat> It consists of a string of 342 islands stretching 45 kilometers north into the Java Sea at the West Jakarta Bay in the fact north of the Banten province. याद रखिएगा। सो याद रखिएगा साराजीवो साराजीवो एयरलाइंस है, याद रखिएगा। हाँ बेटा ब्लैक बॉक्स मिल गया है और थाउजेंड आइलैंड्स के पास इसकी डेबरी मिली है। अब आने वाले समय में बेटा जब फ्लाइट डेटा रिकॉर्डर और ब्लैक बॉक्स को निकाला जाके उसको टेस्टिंग की जाएगी लेबोरेटरी में, तो असलियत मालूम होगी कि ये क्रैश क्यों हुआ। वैसे मैं बता दूं कि इंडोनेशिया जो है वहां पर ज्यादातर एयर क्रैश जो हैं वो खराब मौसम के वजह से ही होते हैं। ये देखो बेटा एक बड़ी खबर है आज की, वेनेडियम। ये देखिए अब बहुत बड़ी खबर है आपके एग्जाम के लिए, very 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 important news. Vanadium, Arunachal Pradesh is likely to become India's prime producer of vanadium. आपको मालूम होना चाहिए वेनेडियम के बारे में, याद रखिएगा बेटा ये एक एलिमेंट है वेनेडियम। आप देख सकते हैं इसका एटॉमिक नंबर जो है 23 है, एटॉमिक वेट 50.942 है, याद रखिएगा। सिंबल जो है वी है, इसका इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन ये है, physical state, crystal structure, acid base properties.
सो याद रखिएगा ये ट्रांस, ट्रांजिशन मेटल है, सॉलिड फॉर्म में है, याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है वेनेडियम। और कहा जा रहा है कि Arunachal Pradesh likely to become the India's prime producer of vanadium. ये बहुत बड़ी खबर है। ये देखिएगा, Vanadium is a chemical element with the with the symbol V and atomic number 23. It is hard, silvery gray, malleable transition metal. The elemental, the elemental metal is rarely found in nature. It is recovered as a byproduct from the slag collected from the processing of vanadiferous magnetite. So vanadium is high value metal used strengthening steel and titanium. So याद रखिएगा हाई वैल्यू मेटल है जो कि स्टील और टाइटेनियम को मजबूती देने के काम आता है। ग्लोबल सिनेरियो देख लेते हैं। The largest deposit of vanadium of the world are in China, followed by Russia and South Africa. China, which produces 57 of the world's vanadium, consume 44 of the metal in 2017. So याद रखिएगा दुनिया का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर जो है वो चाइना है, जो अकेले दुनिया में 57% वेनेडियम जो है बेटा वो उत्पादन करता है। हालांकि याद रखिएगा ये बहुत ही रेयर मटेरियल मेटल है जो कि नहीं पाया जाता है, लेकिन अब भारत में कह रहे हैं कि ये प्राइमरी सबसे ज्यादा जो है अरुणाचल प्रदेश में पाया जाएगा और ये हाई वैल्यू मेटल है जो कि बेसिकली स्टील और टाइटेनियम को मजबूती देने के काम आता है, याद रखिएगा। India is a significant consumer of vanadium but it is not a primary producer. So याद रखिएगा भारत कंज्यूमर है वेनेडियम का, लेकिन प्रोड्यूसर नहीं है। According to the data provided by the Geological Survey of India, India consume 4% of about 84,000 tons of vanadium produced across the globe. तो भारत जो है दुनिया में जितना भी वेनेडियम प्रोड्यूस होता है उसका 4% इस्तेमाल करता है। The Geological Survey of India found promising concentration of vanadium in the Paleoproterozoic Carboniferous phyllite rock in the Depo and Tamang areas of the Papum Pare district and Arunachal Pradesh. तो याद रखिएगा Depo and Tamang areas of Papum Pare district in Arunachal Pradesh. तो यहां पर जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने प्रॉमिसिंग कंसंट्रेशन पाया है। तो उम्मीद करते हैं कि आने वाले समय में भारत में वेनेडियम जो है अरुणाचल प्रदेश में एक प्राइम प्रोड्यूसर बनेगा। भाई साहब लाइक और शेयर होते रहना चाहिए। भाई साहब ये लाइक और शेयर जब इतने कम होते हैं तो बिल्कुल मुझे मजा नहीं आता है। आपको मालूम है भाई कि 100 प्लस लाइक और 100 प्लस लाइव, ये दोनों जब तक 100 प्लस नहीं होते हैं जब तक मजा नहीं आता है। तो फटाफट लाइक और शेयर सब लोग करें ताकि और भी लोग हमारे साथ जुड़ते रहें। बहुत बढ़िया, ठीक है, हाँ जी सर। जो आपका अमित सर का सेकंड बैच वो पेड बच्चों को लेना पड़ेगा क्या, अलग से कोर्स नहीं मिलेगा क्या? बहुत अच्छी बात है संदीप सेन। अगर आप देखिए बेटा जो वोकैब और Current Affairs का कोर्स है, अगर आप ऑलरेडी हमारे सीडीएस के जो 75 डे या 50 डेज के क्रैश कोर्स में या 75 डेज कोर्स में हैं तो आपको खरीदने की जरूरत नहीं है, आपके लिए course absolutely free of cost है, याद रखिएगा। सो जो बच्चे ऑलरेडी हमारे बैचेस में हैं उन्हें खरीदने की जरूरत नहीं है, उनके लिए बैच बिल्कुल फ्री है। This was the first report of the primary deposit of vanadium in India with an average grade of 0.76%.
Vanadium mineralization in Arunachal Pradesh is geologically similar to the stone coal vanadium deposit of China hosted carbonaceous shale. This high vanadium content associated with the graphite fixed carbon content up to 16%. तो याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में क्वेश्चन सीधे सीधे ये पूछा जा सकता है कि वेनेडियम डिपॉजिट भारत में कहां मिलेगा। सो भारत में वेनेडियम डिपॉजिट अरुणाचल प्रदेश। ये देखिए बेटा, एक बहुत बड़ा सर्वे हुआ है जिसे कहते हैं लीडार सर्वे। ये देखिएगा बेटा, अब होता क्या है, with the start of the lidar aerial ground survey. So ये क्या होता है, आप देख सकते हैं ना बेटा, ये हवाई जहाज से, हेलीकॉप्टर से ये जो है जमीन का सर्वे होता है। ये बहुत ही फेमस है lidar survey. Survey high speed rail work gathered momentum for Delhi Varanasi high speed rail corridor. So अब आप देख सकते हैं कि दिल्ली वाराणसी के बीच में भारत सरकार हाई स्पीड रेल कॉरिडोर बना रही है और उसके लिए बेटा लीडार सर्वे करा गया है। एरियल मतलब हवाई जहाज से जो है बेटा जमीन का सर्वे किया गया है कि क्या वाकई में यहां पर याद रखिएगा कि हाई स्पीड रेल नेटवर्क बनाया जा सकता है या नहीं बनाया जा सकता है। सो लीडार सर्वे बहुत बड़ी खबर है, लाइक और शेयर करिए। मिस राव बेटा इसकी पीडीएफ क्या हर चीज की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल online benchers पर अवेलेबल होती है। लेकिन भाई साहब बच्चे इतने कम हैं, ये बिल्कुल मजा नहीं आ रहा है आज। आप लोग लाइक और शेयर में बहुत कमी कर रहे हैं, बिल्कुल भी प्यार मोहब्बत नहीं दिखा रहे हैं। भाई आप लोग के लिए हम लोग इतना सारा वो करते हैं, तो आप भी भाई फटाफट करें। सो याद रखिएगा, the lidar survey for Delhi Varanasi high speed rail corridor started from Greater Noida, where a helicopter fitted with state-of-art aerial LiDAR and imaginary sensors took the first flight and captured the data related to the ground survey. तो इसकी शुरुआत जो है lidar survey Delhi Varanasi high speed rail corridor की जो है ग्रेटर नोएडा से हुई, जहां हेलीकॉप्टर के अंदर state of art aerial lidar और इमेजिनरी सेंसर्स लगाए गए हैं। इसने फ्लाइट ली और याद रखिएगा ग्राउंड सर्वे भेजे हैं, काफी important. National High Speed Rail Corporation Limited is adopting light detection and ranging survey. ये देखिएगा, so light detection and ranging survey lidar technology, which provides all the ground details and data in 3-4 months, where in this process normally takes 10 to 12 months. So जो बेटा हम लोग मैनुअली वो प्रोसेस करते हैं 10 से 12 महीने लगते, ये 3 से 4 महीने में ये पूरा काम हमारा कर देगा। So light detection and ranging survey. The ground survey is a crucial activity for any linear infrastructure project as the survey provides accurate details of area around the alignment. LIDAR, which stands for light detection ranging, is a remote sensing method that uses light in the form of a pulsed laser to measure ranges to the earth. These light pulses combined with other data recorded by the airborne system generate precise three-dimensional information about the shape of the earth and its surface characteristics. So ये बेसिकली क्या करता है कि बेटा ये लाइट बीम छोड़ता है, जिससे क्या मालूम चलता है कि अर्थ के अंदर का सरफेस कैसा है। A LiDAR instrument principally consists of a laser, scanner and a specialized GPS receiver. तो इसके अंदर बेटा एक लेजर होता है, एक स्कैनर होता है और एक जीपीएस होता है, तीन चीजों से मिलकर बनता है।
अब ये देखिएगा बेटा, ये है इंटरनेशनल ड्राइविंग परमिट, आईडीपी के बारे में आपने सुना होगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आईडीपी, याद रखिएगा। सुनिएगा, the Ministry of Road Transport and Highways had issued a notification to facilitate the issuance of the international driving permit for Indian citizens who IDP has expired while they are abroad. तो याद रखिएगा, सो अब होता क्या है, जैसे भारत में आप इंडिया में रहते हैं, अब होता क्या है कि मान लेते हैं आप ऑस्ट्रेलिया चले गए, सो आपके पास इंटरनेशनल ड्राइविंग परमिट होता है जिसे आईडीपी कहा जाता है। सो होता क्या है, बहुत सारे लोग, जैसे मैं ऑस्ट्रेलिया गया, अब मुझे शौक है कि भाई मैं ऑस्ट्रेलिया में जाकर कार खरीदूं और उसे खुद ड्राइव करूं, तो उसके लिए मेरे पास आईडीपी होना चाहिए, इंटरनेशनल ड्राइविंग परमिट होना चाहिए। अब होता क्या है कि मैं ऑस्ट्रेलिया गया और मेरा आईडीपी जो है बेटा वो एक्सपायर हो गया, तो इसके लिए मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवेज ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है to facilitate the issuance of the international driving permit for Indian citizens whose IDP has been expired while they are abroad. तो आप अब्रॉड में है, एक्सपायर हो गया तो आप कर सकते हैं। There was no mechanism for its removal by citizens of abroad and their IDP has expired. Now with this amendment, it is proposed that Indian citizens can apply for renewal through the Indian embassies ministry abroad, where these application would move to the Vahan portal to India to be considered by the respective RTOs. तो अब आप जानते हैं कि आप विदेश में हैं, आप हमारे इंडियन एम्बेसी में जाइए, आप इंडियन मिशंस में जाइए और वहां पर एप्लीकेशंस दीजिए कि भाई हमें इंटरनेशनल ड्राइविंग परमिट को एक्सटेंड कर दें। वहां से वो वाहन पोर्टल में डाल देंगे, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्टल है भारत का, और वहां से आरटीओ को ट्रांसफर करके आपका आईडीपी रिन्यू करा दिया जाएगा। IDP would be courier to the citizens as is address abroad by the respective RTOs. और बाकायदा आपका आईडीपी जो आपका जो इंटरनेशनल ड्राइविंग परमिट है वो जो है बाकायदा आपके एड्रेस पर भेज दिया जाएगा आरटीओ द्वारा, याद रखिएगा। ठीक है, हाँ जी, बहुत बढ़िया। लाइक और शेयर होता रहना चाहिए भाई साहब, फटाफट लाइक और शेयर करिए और 100 प्लस सब लोग पहुंचिए भाई, अभी तक 100 प्लस नहीं पहुंचे हैं, 100 प्लस में अभी 30 लोग कम हैं भाई साहब। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, हाँ जी, अब देखिएगा पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड, ये देखिएगा पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड जिसे पीआईडीएफ कहा गया, बड़ी खबर है आज की। The Reserve Bank of India announced the operationalization of the Payment Infrastructure Development Fund scheme. So Reserve Bank of India ने अनाउंस किया है operationalization of the Payment Infrastructure Development Fund scheme. So Payment Infrastructure Development Fund scheme को शुरू किया गया है। हया खान बेटा प्लीज पहले पढ़ा लेने दो, अंत में अपने डाउट्स पूछ लेना, मैं सब कुछ बता दूंगा, ठीक है। So this scheme is intended to subsidise deployment of the payment acceptance infrastructure in three tier to six to tier six centers with a special focus on north eastern states. तो याद रखिएगा, तो हमारे देश में पेमेंट एक्सेप्टेंस इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाना है with a special focus on the north eastern states of the country. So payment acceptance infrastructure, तो सरकार चाहती है कि देश में जो डिजिटल पेमेंट्स वगैरह हैं उनको बढ़ाया जा सके। सो पेमेंट एक्सेप्टेंस इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाया जाएगा और इस बार नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स होंगे। An advisory council under chairmanship RBI deputy governor BP Kanungo has been constituted for managing the PIDF. The fund will be operational for 3 years effective from 1 January and may be extended for 2 more years. The implementation of targets shall be monitored by the RBI with assistance from the card network, the Indian Bank Association and the Payments Council of India. So याद रखिएगा हमारे देश में पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाने के लिए आरबीआई ने जो है बेटा निकाला है payment infrastructure development fund of India, जो कि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन्स को टारगेट करेगा। ये देखिएगा बेटा लीगल आइडेंटिटी आइडेंटिफायर, ये काफी बड़ी खबर है, LEI। आपने देखा होगा इस तरह के क्वेश्चन आपको दिखाई देते हैं एग्जामों में, खास तौर से जो है बेटा आपके इकोनॉमिक्स के सेक्शन में। The Reserve Bank of India introduced the legal entity identifier for large value transaction in centralized payment system. So large value transaction, जैसे कि मान लेते हैं कोई ट्रांजैक्शन 100 करोड़ 1000 करोड़ का होता है, तो उस कंडीशन में याद रखिएगा Reserve Bank of India introduce the legal entity identifier for large value transaction in centralised payment system, ताकि हमारे देश के जो बहुत बड़े पेमेंट्स होते हैं उसको सिक्योर करने के लिए लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर आ गया है। The LEI is a 20 digit number used to uniquely identify parties to financial transactions worldwide. It was conceived as a key measure to improve the quality and accuracy of financial data system for better risk management post the global financial crisis. The RBI has not decided to introduce the LEI system for all payment transaction of value rupees 50 crore and above undertaken by entities using RBI run central payment system, the RTGS and the NEFT. तो याद रखिएगा कि जो भी पेमेंट 50 करोड़ रुपए के ऊपर होंगी जो कि आरटीजीएस और एनईएफटी के माध्यम से की जाएंगी, उसमें 20 डिजिट का लीगल आइडेंटिफायर, एक यूनिक आइडेंटिटी की आएगी जिसे बेटा लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर किया जाएगा, कहा जाएगा, जो दोनों पार्टीज के पास होना चाहिए ताकि पेमेंट सिस्टम को सिक्योर किया जा सके 50 करोड़ रुपए के ऊपर से। ये देखिए बहुत बड़ी खबर आ रही है आज बेटा हमारे देश में सोशल एम्पावरमेंट से एक बहुत बड़ी खबर आ रही है, पीरियड रूम। ये देखिएगा, ये बहुत बड़ी बहुत बड़ी खबर है भाई साहब, और अभी 100 प्लस लाइक भी नहीं हुए हैं और 100 प्लस लाइव भी नहीं हुए हैं ना भैया, 100 प्लस लाइक है ना 100 प्लस लाइव है। तो भाई साहब आप लोग आज जो है ना, आज लगता है बच्चे कुछ नाराज हैं और आपकी नाराजगी बेटा हम होने नहीं देंगे। नाराजगी जितनी भी बड़ी क्यों ना हो उसका हमेशा समाधान निकाला जाएगा। तो आप बताइए आपकी नाराजगी क्या है। In a bid to help the women residing in congested slums during the menstruation days, a period room has been set up at a public toilet in Maharashtra in Thane district. ये देखिएगा बेटा, सो याद रखिएगा जो महिलाएं जो हैं कंजस्टेड स्लम्स में रहती हैं अपने मेंस्ट्रुएशन डेज में, a period room has been set up at a public toilet in Maharashtra Thane district. <clears throat> So ये देखिएगा, ये बहुत बड़ा स्टेप है और ये आपके एग्जाम के लिए आ सकते हैं, याद रखिएगा, ठीक है।
बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ये बनाया गया है पीरियड रूम जो है पब्लिक टॉयलेट महाराष्ट्र के थाने जिले में बनाया गया है, ताकि जो मेंस्ट्रुएशन के पीरियड्स के समय का समय है वो महिलाएं यहां पर जा सकें, क्योंकि कंजेस्टेड स्लम्स में जो वॉशरूम्स वगैरह होते हैं उनकी बहुत भारी कमी होती है। Equipped with several basic facilities, the period room aims to facilitate menstruation hygiene among women dwelling in slums. The facility is set up keeping in mind the women living in small houses who do not have a separate bathing section. Many times they find it difficult to change during periods. <clears throat> This facility will be a boon for such women and go along in promoting good hygiene. Claimed to be the first of its kind initiative, the much needed facility has been set up by the Thane Municipal Corporation in collaboration with the NGO at a slum in Shantinagar locality of Wagle Estate in Thane district. तो शांतिनगर लोकेलिटी में लगाया गया है। The 45,000 rupee low cost facility will be replicated in all the 120 community toilets in the city. So एक बनाने में बेटा पैंतालीस हजार रुपए का खर्चा आता है और याद रखिएगा कि इसे जो है बेटा थाने म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने एक एनजीओ की मदद से बनाया है। तो काफी इंपॉर्टेंट अच्छी खबर है और ये काफी प्रोग्रेसिव थिंकिंग है, काफी अच्छी है, भारत के महिलाओं के लिए काफी अच्छी खबर याद रखिएगा। <clears throat> अब ये देखिएगा बेटा वर्ल्ड हिंदी डे, ये देखिए काफी बड़ी खबर है। World Hindi day, World Hindi Day was observed on the 10 of January, याद रखिएगा। कल बेटा विश्व हिंदी दिवस था और याद रखिएगा विश्व हिंदी दिवस बनाया गया 10 जनवरी को, याद रखिएगा। <clears throat> The day is commemorated every year with the objective to promote use of Hindi language abroad. On this day in 2006, the first World Hindi Conference was held in Nagpur with the aim to promote the language worldwide. So याद रखिएगा 2006 में इसकी शुरुआत हुई। वर्ल्ड फर्स्ट हिंदी कॉन्फ्रेंस जो है इसकी शुरुआत नागपुर में हुई थी, जिसका काम था कि हिंदी लैंग्वेज को वर्ल्ड वाइड प्रमोट करना। Since then every year 10 January is observed as the World Hindi Day. तो वर्ल्ड हिंदी डे की शुरुआत 2006 में हुई थी और सबसे पहले नागपुर बनाया गया था। इस बार हालांकि इसे बेटा जो है हमने जो है ऐसे ही बनाया, ठीक है। ये देखिएगा बेटा गोल्डन क्वाड्रिलेटरल, आपने सुना ही होगा बेटा गोल्डन क्वाड्रिलेटरल के बारे में। आपने गोल्डन क्वाड्रिलेटरल के बारे में सुना होगा, जहां पर दिल्ली को मुंबई से, मुंबई को चेन्नई से और चेन्नई को कोलकाता से और कोलकाता को दिल्ली से जोड़ने की बात हुई थी। गोल्डन क्वाड्रिलेटरल के बारे में तो आप सबने पढ़ा होगा। <clears throat> अब देखिएगा Indian Railway started the new year by achieving a landmark achievement by drastically enhancing the maximum speed to 120 30 kilometers per hour for 1280 kilometer length out of 1612 kilometer in the golden quadrilateral route, याद रखिएगा। सो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल रूट में इंडियन, इंडियन रेलवेज ने 1280 किलोमीटर के लेंथ में 130 किलोमीटर की स्पीड जो है अलाउ कर दी है, याद रखिएगा। सो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल याद रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इंडियन रेलवेज ने achieving landmark achievement by drastically enhancing the maximum speed to 130 kilometre per hour for 1280 kilometre length out of 1612 In the golden quadrilateral diagonal, याद रखिएगा। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। This covers the entire <clears throat> route over South Central Railway except Vijayawada, Duvvada section where the signaling upgradation work is in process. The enhanced speed limits could be achieved due to the systematic and planned strategy of track and infrastructure by removing bottlenecks in this section. This included heavier rails, laying of 260 meter long welded rail panel, improvement of curves. Already the maximum speed limit in the high density network between Secunderabad Kazipet has been, uh, has been enhanced to 130 kilometre. So 130 kilometre की स्पीड भारतीय रेलवे ने कर दी है, काफी अच्छी बात है। और किस कौन से सेक्शन में की है याद रखिएगा, साउथ सेंट्रल रेलवे में। तो साउथ सेंट्रल रेलवे में ये किया गया है। बहुत बढ़िया भाई साहब, लाइक शेयर होते रहना चाहिए। Very good answers by everyone, शाबाश। कैसा लग रही है क्लासेस और कैसा लग रहे हैं क्वेश्चंस, जल्दी बताइएगा भाई साहब। सब लोग लाइक और शेयर सब लोग करते रहें। <clears throat> बहुत अच्छे भाई साहब, लग रहा है लोग नाराज हो रखे हैं, 100 प्लस अभी तक नहीं हुआ है भाई, बिल्कुल बहुत ही गलत बात है। आज जो है मुझे तो उम्मीद थी कि आज तो 100 से प्लस हो जाएँगे। बहुत बढ़िया, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, हाँ ओके मिस राव, बहुत बढ़िया। ये देखिएगा केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट, आपको मालूम है नदियाँ को लिंकेज हमारे देश में होता रहा है। और केन बेतवा आप जानते हैं, केन एक रिवर है, बेतवा एक रिवर है, उसको लिंक किया जा रहा है। यूनियन जल शक्ति minister Gajendra Singh Shekhawat reviewed the Ken Betwa project. So Ken Betwa आपको मालूम है दोनों नदियों को जोड़ने की बात हो रही है और यूनियन जल शक्ति मिनिस्टर गजेंद्र सिंह शेखावत ने <clears throat> केन बेतवा प्रोजेक्ट को रिव्यू किया है। The government of Madhya Pradesh and Uttar Pradesh were close to an agreement on it. Discussion on the project were underway between the two states since 15 years, and now some minor issues are left for which there is a need of clarification. The project that aims to transfer surplus water from the Ken River in MP to Betwa in Uttar Pradesh to irrigate the drought-prone Bundelkhand region spread across the districts of the two states. अब देखो बेटा, अब होता क्या है, इसका एम क्या है कि जो केन रिवर है मध्य प्रदेश में, केन रिवर जो मध्य प्रदेश में है उसका जो एक्सेस वाटर है वो बेतवा रिवर को दिया जाएगा, ताकि जो बुंदेलखंड रीजन है बेटा, जो यूपी और एमपी में फैला हुआ है, खास तौर से झांसी छतरपुर वाले एरिया में, यहां पर इरिगेशन की फैसिलिटी हो सके। The Ken Betwa river linking project will benefit the dry Bundelkhand area in MP and UP. Beside irrigating thousand of hectares, the scheme will provide drinking water to 62 lakhs people. So याद रखिएगा कि इरिगेशन के साथ साथ जो है बेटा ड्रिंकिंग वाटर दिया जाएगा बाईस बासठ लाख लोगों को। There are 31 river interlinking projects planned in the country, of which Ken Betwa is the first that has reached an advanced level of planning. So याद रखिएगा 31 रिवर इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट हैं हमारे देश में, जिसमें से Ken Betwa is the first that has reached the advance level of planning. So 31 rivers की हमारे देश में चल रही है बात, याद रखिएगा मिलाने के लिए, जिसमें केन बेतवा जो है पहली of the of the turn है, याद रखिएगा। I hope it is clear to all of you. Like और शेयर होते रहना चाहिए। बहुत बढ़िया। ये देखिएगा Freight business development portal, ये आपको मालूम ही होगा, railway minister Piyush Goyal launch the freight business development portal as one stop solution for all the needs of the freight customers. So freight customers, आपको भाई एक चीज मालूम होनी चाहिए कि हमारी जो भारतीय रेलवे है उसका जो मेजर बिजनेस है वो क्या है बेटा, वो फ्रेट है, मतलब माल भाड़े से सबसे ज्यादा पैसा रेलवे कमाता है। सो रेलवे मिनिस्टर पीयूष गोयल ने freight business development portal start किया है। So freight business development portal start किया है, one stop solution for all the needs of the freight customers. So freight customers के लिए वन स्टॉप सोल्यूशन निकाला गया है। The portal is designed to replace physical process with online ones to minimize the need of human-to-human interaction. Several customers, while welcoming the move, said that will help them rail more seamlessly. The personalized dashboard of Freight Business Portal provides customers a view with their business in railways, outstanding indents on on-run consignment status of various interaction, facility to apply for various services. Customers also get to know about the discount schemes, diversion, rebooking, demurrage and wharfage waivers, tracking permissions. तो याद रखिएगा, अच्छी चीज है, जो लोग बेटा फ्रेट सर्विसेज का इस्तेमाल बहुत ज्यादा करते हैं उनके लिए काफी फायदेमंद सेवा ये प्रूव होगी, याद रखिएगा। अब ये देखिएगा बागसारा प्रांत, ये देखिएगा बेटा नई चीज आई है, नई बेटा एक डिस्ट्रिक्ट आया है। Gujarat chief minister decided to create a new Bagasara prant in the Amreli district. So Amreli district जो है गुजरात में, वहां पर बेटा एक नया प्रांत जोड़ा गया है जिसका नाम है बागसारा। ये विजय रूपानी साहब हैं जो कि गुजरात के सीएम हैं, उन्होंने इसकी अनाउंसमेंट की है। सो गुजरात में नया जिला आया है बेटा, याद रखिएगा Bagasara. This will take the state's revenue services nearer to the people and provide service faster. The newly created Bagasara plant would come into effect on 26 January, which includes Bagasara and Vadia talukas in it. Since the district with larger geographical area cause inconvenience to the people, the state government has been recognizing small districts and talukas for administrative convenience, faster development, reducing workload as well as saving the people's time. Now the state government has taken up the reorganization of prants. Prants are traditional name for parts of the historical region such as original 10 regions of Kathiawad और Saurashtra Peninsula. So याद रखिएगा कि गुजरात में एक नया प्रांत जोड़ा गया है जिसका नाम है बेटा याद रखिएगा बागसारा प्रांत, जो कि अमरेली डिस्ट्रिक्ट में होगा, याद रखिएगा। अब ये देखिएगा एरी सिल्क, ये भी खबर है बेटा। Assam government will provide khadi shirt, Eri shawl and Eri stole to grade 4 employees in phased manner in a move to pay tribute to Mahatma Gandhi and movements for khadi. भाई जैसा कि आप जानते हैं कि गांधी जी हमेशा कहते थे कि खादी का इस्तेमाल देश में बढ़ना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, और उसको बढ़ाने के लिए आसाम की गवर्नमेंट खादी की शर्ट, एरी शॉल और एरी स्टोल ग्रेड 4 एम्प्लॉयज को बांटेगी, ताकि देश, ताकि आसाम में जो है बेटा आपका जो गांधी जी का सपना था खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज को बढ़ावा देना, उसको बढ़ावा दिया जा सके। काफी अच्छा मूव है आसाम के लिए। <clears throat> Eri silk from the caterpillar of Samia ricini found in northeast region and some parts of China, Japan.
The name Eri is derived from the Assamese word era, which means castor, as the silkworm feeds on the castor plants. Eri silk is also known as the Endi or Erandi in India. The woolly white silk is often referred to as the fabric of peace when it's processed without killing the silkworm. The process results in a silk called the Ahimsa silk. Moth leaves the cocoon and then the cocoons are harvested to be spun. The Eri silkworm is the only completely domesticated silkworm other than the Bombyx mori. तो याद रखिएगा, तो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है ये एरी सिल्क कहां से है। सो एरी सिल्क जो है बेटा याद रखिएगा ये आसाम में है और आसाम की सरकार इसे प्रमोट करने के लिए <coughs> एरी से बने हुए शर्तें, शर्ट हो गई, उसके अलावा याद रखिएगा शॉल हो गए, और जो आपके बेटा स्टोल्स हैं वो क्लास फोर्थ एम्प्लॉयज को बांटे जाएंगे बढ़ाने के लिए। ये देखिएगा चेरी ब्लॉसम माओ फेस्टिवल, आपने सुना होगा बेटा इसके बारे में भी। In Manipur the cherry blossom Mao festival was held at Senapati district, marking the beginning of pink season in the district. <coughs> तो मणिपुर में आप देख सकते हैं चेरी ब्लॉसम माओ फेस्टिवल की शुरुआत हुई है सेनापति डिस्ट्रिक्ट में, marking the beginning of the pink season in the district. So pink season कहते हैं ना बेटा, जब कहते हैं ना कि जब सर्दियां खत्म होने लगती हैं तो एक पिंक सीजन की शुरुआत होती है। So cherry blossom Mao festival कहा जाता है सेनापति डिस्ट्रिक्ट मणिपुर में। The Mao area of Senapati district Manipur is known as cherry blossom part, which is popularly known as the sakura in Japan. The Manipur government started organizing festival from 2017. The festival features the picturesque landscape of Mao town adorned with the beautiful cherry blossom flowers. A cherry blossom is a flower of many trees in the genus Prunus. Prunus, ठीक है बेटा, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। ये देखिएगा नेशनल यूथ पार्लियामेंट फेस्टिवल 2021, जैसा कि आप जानते हैं कि 12 जनवरी जैसे कि कल है, और 12 जनवरी बेटा हमारे देश में नेशनल यूथ डे होता है, स्वामी विवेकानंद जी के बारे में आपको मालूम है। तो prime minister Narendra Modi will address the nation, address the national youth parliament festival 2021 on 12 January. So हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब नेशनल यूथ पार्लियामेंट फेस्टिवल को एड्रेस करेंगे 12 जनवरी 2021 को। The festival organised on the 12 January on the occasion of the national youth day in order to encourage the youth in the age group 18-25 to engage in public issues, understand the common man's point of view. So 18 से 25 साल के बच्चों के लिए होता है। The first national youth parliament पहली बार 2019 में हुई थी। नेशनल यूथ डे 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद के बर्थडे पर होता है। In 1984 the government of India declared this day as national youth day. Since 1985 the event celebrated every year. तो याद रखिएगा कि 1984 से इसकी शुरुआत हुई थी और 85 से हर साल ये मनाया जाता है नेशनल यूथ डे, याद रखिएगा। तो काफी इंपॉर्टेंट है। ये देखिएगा बेटा कलिंग, कलिंग का मतलब आपको मालूम होता है कि जब जबरदस्ती जानवर किसी को मारा जाए तो उसे कलिंग कहा जाता है। After culling of ducks and chickens in Kerala, the Haryana government decided to cull poultry birds in the Barwala after some of them positive for the avian influenza.
अब आपको मालूम है बर्ड फ्लू बहुत तेजी से फैला है और डक्स और चिकन्स को केरला में हत्या करने के बाद हरियाणा गवर्नमेंट डिसाइड किया है कि पोल्ट्री बर्ड्स की हत्या की जाए बरवाला में after some of them tested positive for the avian influenza. याद रखिएगा। Mass slaughter of domestic poultry birds such as chickens and ducks to contain the spread of bird flu is calling as culling. During culling operation, all domestic birds in an infected area, that area which is cased by bird flu has been detected, are slaughtered and they remains buried. Through which, though, though, though wild and other birds may also carry the bird flu, only domestic poultry birds are culled since they are present close proximity with people, raising the chance of transmission. तो हालांकि याद रखिएगा कि ये बड़े एनिमल्स में भी होता है, लेकिन होता क्या है कि बेटा ये छोटे एनिमल्स के साथ ही किया जाता है क्योंकि वो इंसानों के आसपास रहते हैं। In India culling is done in a radius 1 kilometre from the site of infection which is called the infected zone. This means all domestic birds present commercial farm, backyard farm, live bird markets are infected zone are called culled. याद रखिएगा। अब एच वन बी वीजा आपने सुना होगा बेटा, अमेरिका जाने वाले हर इंसान ने सुना होगा, ये एच वन बी वीजा बहुत ही मशहूर होता है, आपको मालूम है। सो ये एच वन बी वीजा जो है काफी मशहूर वीजा है, याद रखिएगा, अमेरिका जाने के लिए आपको चाहिए होता था। अब होता क्या है कि पहले ये वीजा लॉटरी सिस्टम से निकलता था, लेकिन ये सिस्टम खत्म कर दिया गया, अब इसमें अमेंडमेंट किया गया है। The US administration has once again amended the H one B visa norms by changing the rules to give priority to high wages and skill for selection of deserving candidates. So अब प्रायोरिटी दी जाएगी जिनके हाई वेजेस और स्किल्स होंगी उनको यहां दी जाएगी। The old lottery system work visa selection will not be followed now. So अब याद रखिएगा जिनकी हाई वेजेस और ज्यादा हाई स्किल होगी उनको प्रायोरिटी दी जाएगी। पहले जो होता था बेटा ये लॉटरी सिस्टम होती थी, याद रखिएगा। <clears throat> ठीक है। The new wage visa work regime will now give priority selection of visa application those employers with the preferred wage equals to exceed or prevailing levels in that area. The preferred wage is the wage that the employment intend to pay the beneficiary. This will be done for both 65,000 regular visas and 2,000 advanced degree exemption visa. The regime will also take into account the skill set that the respective worker brings to the country and cross-check it whether such skill set available at the same cost among the US workers. तो याद रखिएगा स्किल सेट देखा जाएगा, वेजेस देखे जाएंगे, फिर आपको वीजा मिलेगा। पहले ये लॉटरी सिस्टम पर मिलता था, किसी को भी मिल जाता था। सो आज की सारी खबरें हो गई, कैसी लगी? अगर लगी है अच्छी तो 100 प्लस लाइक जरूर होने चाहिए और खराब लगी है तो डिसलाइक भी दबाइए। अब हम लोग क्वेश्चंस करेंगे, <clears throat> ठीक है बेटा। <clears throat> तो लाइक और शेयर जरूर दिखाइएगा कैसा लगा। अगर क्लास अच्छी लगी है तो, खराब लगी है तो बेटा डिसलाइक भी बिल्कुल दबाया जाए, कोई भी आप कमी मत दिखाइएगा, ठीक है बेटा। हाँ जी। <clears throat> तो क्लास अच्छी लगने पर ही लाइक बटन जरूर दिखाया जाए, खराब लगने में खराब भी बताया जाए। लेकिन याद रखिएगा कि अपने ऑनेस्ट रिव्यूज हमें जरूर दिए जाएं, क्योंकि आपके ऑनेस्ट रिव्यूज हमारे लिए बहुत जरूरी होते हैं। अब ये देख सकते हैं एस्पायर CDS 2 2021। तो जो लोग CDS 2 2021 की तैयारी कर रहे हैं उनका बैच 2 आ रहा है, फाउंडेशन बैच 12 फरवरी से। एक साल की वैलिडिटी है, 3999 में खरीद सकते हैं, लेकिन अभी आप 3499 में बैच खरीद सकते हैं।
ओटीए का बैच आप 2999 में खरीद सकते हैं। उसके अलावा CAPF की तैयारी कर रहे हैं, पेपर वन पेपर टू, ये बैच भी दो तीन हजार चार सौ निन्यानवे में खरीद सकते हैं। और CDS CAPF दोनों की तैयारी कर रहे हैं तो 4499 में बैच खरीद सकते हैं। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं पहली खबर आज की क्या कहती है। Consider the following statement reference to the golden quadrilateral. Indian Railways recently enhanced the maximum speed to 130 kilometers for 1280 kilometer length out of 1612 kilometer golden quadrilateral golden diagonal route. The speed enhancement covers the entire GQGD route over South Central Railways. जल्दी देखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अब आप गलत मत करिएगा बेटा, ये क्वेश्चन देखिएगा ध्यान से। <clears throat> ठीक है, अब होता क्या है देखिएगा। सो राइट आंसर बेटा यहां पर ए हो जाएगा, क्योंकि पूरा ये कवर नहीं किया गया है, तो पूरा नहीं कवर किया गया है, याद रखिएगा। ये विजयवाड़ा और दुव्वाडा सेक्शन जो है ये नहीं हुआ है, क्योंकि अभी यहां पर सिग्नलिंग अपग्रेडेशन का वर्क चल रहा है। With reference to the National Youth Parliament Festival, consider following statement. The National Youth Parliament Festival is organized on 12 January on the occasion of the National Youth Day in order to encourage the youth in the age group 18 से 35 to engage with public issues and understand the common sense point of view. National Youth Day celebrated on 12 January being the birthday of Jawaharlal Nehru. जल्दी बताइएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए, जवाब दीजिए। बहुत बढ़िया, शाबाश। सो नेशनल यूथ डे आपको मालूम होना चाहिए, पंडित जवाहरलाल नेहरू नहीं बल्कि स्वामी विवेकानंद जी के बर्थडे पे मनाया जाता है। Cherry blossom Mao festival is celebrated in Manipur, Nagaland, Sikkim, Himachal Pradesh. जल्दी बताइएगा, बहुत बढ़िया। <clears throat> Cherry ball blossom Mao festival, so cherry blossom Mao festival बेटा आपको मालूम होगा ये सेनापति डिस्ट्रिक्ट में बनाया जाता है, बिल्कुल सही है। सेनापति डिस्ट्रिक्ट कहाँ है? तो सेनापति डिस्ट्रिक्ट आपकी मणिपुर में है, बिल्कुल सही है। With reference to the Ken Betwa project, consider following statement. The Ken Betwa river linking project will benefit the dry Bundelkhand area in Rajasthan. There are 31 river linking projects planned in the country. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। <clears throat> बात तो सही है बेटा, बिल्कुल सही है, ठीक है। 18 से 25 ही तो बताया है भाई। हाँ जी, सॉरी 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 बेटा, ये गलत है, 18 से 25 होगा, ये भी गलत है और ये भी गलत है, याद रखिएगा। Neither one neither two, sorry मैंने 18 से 25 देख लिया, सॉरी। <clears throat> हाँ जी, the Ken Betwa linking project याद रखिएगा, benefit the Bundelkhand area in Rajasthan, गलत है, ये एमपी और यूपी में है। सो एमपी और यूपी में है, गलत है, ये सही है, राइट आंसर टू ओनली हो जाएगा, याद रखिएगा। हाँ जी, Recently seen in news period room has been set up in Delhi, Thane, Chennai, Surat. जल्दी बताइएगा। बहुत बढ़िया पीरियड रूम बनाया गया है, याद रखिएगा, जहां पर महिलाएं जो हैं जा करके मेंस्ट्रुएशन पीरियड्स के दौरान जो है बेटा चेंज कर सकती हैं। तो ये कहां पर बनाया गया है? रिसेंटली सीन इन न्यूज, जल्दी बताइएगा। बहुत बढ़िया, आपको मालूम होना चाहिए ये थाने में बनाया गया है। थाने जो है महाराष्ट्र में है, बिल्कुल सही है। और हाईएस्ट पॉपुलेशन हमारे देश में जो है याद रखिएगा थाने जिले में आई है, वन करोड़ के ऊपर, याद रखिएगा। ठीक है, अब देखिएगा, with reference to the thousand islands consider following statement is part of Maldives. It consist of a string of 342 islands stretching 45 kilometres north into the Arabian Sea. बहुत बढ़िया है, ध्यान से देखिए क्वेश्चन, जवाब दीजिएगा। It is a part of Maldives, thousand islands, जहां पर सर्जिवो एयर का जो प्लेन क्रैश हुआ ये गलत है, इंडोनेशिया में है, और ये जो है अरेबियन सी में नहीं है बेटा, याद रखिएगा। राइट आंसर डी हो जाएगा। तो याद रखिएगा राइट आंसर बेटा यहाँ पर डी हो जाएगा, दोनों गलत हैं, याद रखिएगा। <clears throat> Consider Consider the following statement with reference to the World Hindi Day. World Hindi Day was on 10 January. On this day in 2006, the first Hindi conference was held in Nagpur with the aim to promote language worldwide. बहुत आसान है, ध्यान से देखिएगा। बहुत बढ़िया, शाबाश, ये भी सही है, ये भी सही है, और both one and two is the right answer. Which of the following state likely to become the India's prime producer of vanadium? बहुत आसान क्वेश्चन है। तो भारत का कौन सा राज्य जो है प्राइम प्रोड्यूसर ऑफ वेनेडियम बनेगा जल्दी ही? <clears throat> So prime producer of vanadium जो है जल्दी ही बनेगा बेटा आपका अरुणाचल प्रदेश, याद रखिएगा। यहां पर जो है काफी भारी मात्रा में पाया गया है। <clears throat> Aahan portal often mention initiative of Ministry of Road Transport, Ministry of Shipping, Ministry of Rural Development, Ministry of Civil Aviation. Aahan portal, Aahan नहीं सॉरी वाहन पोर्टल, <clears throat> आहन नहीं बेटा वाहन, जल्दी बताओ। ये वाहन पोर्टल के बारे में आपने सुना होगा, जहां पर इंटरनेशनल ड्राइविंग परमिट को बढ़ाने की बात की गई है। ये Ministry of Road Transport and Highways में किया गया है। Recently seen in news, light detection ranging survey lidar technology started for Delhi Varanasi high speed rail corridor, Chennai metro, Kochi Trivandrum high speed rail, <clears throat> Delhi to Mumbai high speed rail corridor. जल्दी बताइएगा फास्ट। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। लिडार सर्वे किया गया हवाई जहाज से जो ग्रेटर नोएडा से शुरू हुआ है, Delhi Varanasi high speed rail corridor के लिए किया गया है। बहुत अच्छे, शाबाश। ये हो गया बेटा आज का हमारा डन। तो आपको कोई भी कोर्स खरीदना हो आप यहां पर हमें कॉल कर सकते हैं। और भाई क्लास अच्छी लगी है तो एक बार सब लोग लाइक दिखा दिए, बहुत बढ़िया। हंड्रेड लाइक्स में सिर्फ आठ बचे हैं, बहुत अच्छे। अगर क्लास अच्छी लगी है तो लाइक बटन जरूर दिखाएं, खराब लगी है तो डिसलाइक भी दिखाएं, लेकिन बताएं जरूर आपको हमारी क्लासेस कैसी लग रही हैं। ठीक है बच्चा, <clears throat> क्लास अच्छी लगी है तो लाइक बटन जरूर दिखाएं, खराब लगी है तो डिसलाइक दिखाएं, लेकिन बताइए ज़रूर कैसा रहा क्लास आज का।
All you like the class और नॉट, ठीक है बच्चा, हाँ जी बहुत अच्छे बेटा। ये थम्स अप नहीं दिखाना है, थम्स अप पे लाइक बटन दिखाना है और ख़राब लगने पे डिसलाइक बटन भी दिखाना है, याद रखिएगा, ठीक है। और चैनल पे नए होना बेटा तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन को ज़रूर दबा देना ताकि आने वाली सभी क्लासेस का तुम्हें नोटिफिकेशन वगैरह मिलता रहे, ठीक है बच्चा। थैंक यू <clears throat> सभी का बहुत बहुत शुक्रिया आज की क्लास आने में। <clears throat> नहीं मिस राव बिल्कुल आते हैं, कोई परेशानी नहीं है, बिल्कुल एग्जाम में आते हैं, ठीक है, हाँ जी। हम्म, अभिषेक थापा बताइए साहब। ठीक है, सभी का बहुत बहुत शुक्रिया आज की क्लास आने का। कल मिलते हैं रात आठ बजे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।